गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो हम टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे चैप्टर टू के। We were discussing about the useful micro organisms तो बेटा हमने पिछले वीडियो में क्या सीखा था कि कर्ड बनाने के लिए हमें लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया चाहिए एंड हम बैक्टीरिया फंगस की हेल्प से बहुत सारी एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस करते हैं जो कि मेडिसिन होती हैं एंड हमें डिजीजेस से प्रोटेक्ट करने में हेल्प करती हैं। उसके अलावा हमारे को बहुत सारे बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो कि हेल्प करते हैं सॉइल फर्टिलिटी को इम्प्रूव करने में। नाउ सॉइल फर्टिलिटी का मतलब क्या होता है? एक तरीके से सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट्स की जो क्वांटिटी है उसको इंक्रीज करने में हेल्प करती है। जैसे कि जो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन होती है उसको डायरेक्टली प्लांट्स यूज नहीं कर सकते हैं। एंड नाइट्रोजन एक इंपॉर्टेंट मिनरल है जो कि हमारे बॉडी में या प्लांट की बॉडी में प्रोटीन्स बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है। तो कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जैसे कि blue green algae. Blue blue green algae जो है ये हेल्प करती है नाइट्रोजन को इस फॉर्म में कन्वर्ट करने में कि प्लांट्स उसको यूटिलाइज कर सकें। तो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं कुछ। लेग्यूमिनस प्लांट्स के एग्जाम्पल्स क्या है? जैसे आप घर में राजमा खाते हो, छोले खाते हो, तो उनके जो प्लांट्स होती हैं उनकी जो रूट्स होती है, रूट्स के अंदर कुछ बैक, कुछ बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं और ये बैक्टीरिया जो होते हैं ये हेल्प करते हैं नाइट्रोजन को फिक्स करने में। एंड जब नाइट्रोजन फिक्स फिक्स होती है तो ये नाइट्रोजन का कंटेंट सॉइल में इम्प्रूव कर देती है और जब नाइट्रोजन का कंटेंट सॉइल के अंदर इम्प्रूव होगा तो ऑब्वियसली प्लांट्स जो है नाइट्रोजन को और अच्छे से ले सकेंगे एंड उस नाइट्रोजन की हेल्प से और ज़्यादा प्रोटीन्स बन पाएँगे। यही रीज़न होता है कि राजमा और छोले टाइप के जो हमारे ये फूड होते हैं इनके अंदर प्रोटीन की क्वांटिटी जो होती है वो ज़्यादा होती है। उसके अलावा हमारे को ऑर्गेनिजम्स माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कैसे यूजफुल होते हैं? क्लीनिंग ऑफ दी एनवायरनमेंट. अब बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स नेचुरली उनकी डेथ हो जाती है। जैसे जंगल है या कोई भी एक ओपन प्लेस है, वहाँ पे बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं उनकी डेथ हो जाती है। अब अगर उनकी बॉडी ऐसे ही पड़ी रही तो क्या होगा, धीरे धीरे वो सड़ने लगेगी, उसके अंदर से स्मेल आने लग जाएँगी, उसके अंदर खूब सारी डिजीजेस भी हो सकती हैं और वो डिजीजेस फैल भी सकती हैं। तो कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जैसे कि बैक्टीरिया और फंजाई इन प्लांट्स और एनिमल्स, डेड प्लांट्स और एनिमल्स की बॉडी को डिकम्पोज करना शुरू कर देती हैं, मींस इस फॉर्म में कन्वर्ट करना शुरू कर देती हैं कि धीरे धीरे उनकी बॉडी जो है वो ख़त्म होने लग जाती है और उनकी बॉडी के जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो वापस से सॉइल में चले जाते हैं। एंड इनको हम क्या कहते हैं, डिकम्पोजर्स भी कहते हैं एंड इस प्रोसेस को डिकम्पोजिशन भी कहा जाता है। और अगर कुछ भी कंपोनेंट बच जाता है तो हम उसको यूज़ कर सकते हैं एज अ मैन्योर या हम उसको बायोगैस प्रोडक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। So these all were the things that how micro organisms are useful to us. बेटा एक और चीज़ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे which is vaccine. ठीक है, वैक्सीन क्या होती है? वैक्सीन जो होती है ये इसकी हेल्प से हम क्या कैरी आउट करते हैं, इम्यूनाइजेशन का प्रोसेस करते हैं। अब इम्यूनाइजेशन क्या होती है? इम्यूनाइजेशन का मतलब होता है किसी डिजीज, स्पेसिफिक डिजीज के अगेंस्ट बॉडी को प्रोटेक्ट करना। अब वैक्सीन में क्या किया जाता है? वैक्सीन में एक स्मॉल डोज दी जाती है वीकेंड और किल्ड डिजीज कॉजिंग माइक्रोब की। मतलब हम उसी डिजीज कॉजिंग माइक्रोब, जैसे कि अगर आप आज एग्जाम्पल देखें कोरोना वायरस का, तो कोरोना वायरस की वैक्सीन के अंदर हमने क्या किया हुआ है, बिल्कुल वीकेंड, वीकेंड का मतलब है कि बिल्कुल कमजोर कोरोना वायरस या किल्ड कोरोना वायरस को हमने क्या किया है, माइक, उस माइक्रोब को हमने एक तरीके से इंजेक्शन की फॉर्म में इन, जब आपको इंजेक्ट, जब जब इंजेक्शन लगता है तो उस इंजेक्शन के अंदर वो जो मेडिसिन है उसके अंदर क्या है, वीकेंड और किल्ड डिजीज कॉजिंग माइक्रोब है जो कि बॉडी को उस पर्टिकुलर डिजीज की के लिए प्रिपेयर करेगा और उससे प्रोटेक्ट करने में हेल्प करेगा। जैसे कि वीकेंड कोरोना वायरस को अगर हम वैक्सीन के थ्रू किसी पर्सन में डाल दें तो उसके अगेंस्ट बॉडी क्या बनाएगी, एंटीबॉडीज बनाएगी। एंटीबॉडीज वो प्रोटीन्स होते हैं जो कि बॉडी को एक स्पेसिफिक डिजीज से फाइट करने में हेल्प करते हैं। तो कोरोना वायरस की अगर हमने वैक्सीन दी है तो वो एंटीबॉडीज जो प्रोड्यूस होंगी वो कोरोना वायरस की डिजीज से ही प्रोटेक्ट करने में हेल्प करेंगी। तो मतलब अभी हमने ऑर्गेनिज्म जो था वो बहुत ही ज़्यादा वीक था, तो हमारी बॉडी जो है नेचुरली उससे फाइट कर रही है। इसी वजह से कभी कभी जब आप कोई इंजेक्शन लगवा के आते हो, वैक्सीन लगवा के आते हो, तो आपको फीवर हो जाता है या पेन होने लग जाता है थोड़ा बॉडी में, क्योंकि आपकी बॉडी जो है वो एंटीबॉडीज बना रही है। लेकिन इतना बॉडी कैपेबल होती है कि वो इस वीकन या किल्ड डिजीज के micro disease causing micro organism को सहन कर सके। और अब एक्चुअली में जब मान लो कोरोना वायरस ने एक्चुअली में उस पर्सन को अटैक किया तो उसकी बॉडी में ऑलरेडी कोरोना वायरस के लिए बहुत सारी एंटीबॉडीज होगी एंड वो पर्सन जो है अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएगा उस डिजीज से। एंड दिस वैक्सीन की हेल्प से, इस वैक्सीन की हेल्प से हम ये जो प्रोसेस कैरी आउट करते हैं, इसको हम क्या कहते हैं? इम्यूनाइजेशन कहते हैं। तो अलग अलग एज अलग अलग एज पे अलग अलग हमारे को क्या लगती है? वैक्सीन लगती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल है, अगर एक बच्चा है जो फोर टू नाइन मंथ्स का है, उसको डीपीटी की वैक्सीन लगती है, उसको पोलियो की पोलियो की ओरल वैक्सीन दी जाती है। एक साल के बच्चे को स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन मिलती है। देन तो इस तरीके से एज वाइज भी वैक्सीन दी जाती है ताकि बॉडी को डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स से क्या किया जा सके, इम्यून किया जा सके, बचाया जा सके।